नमस्कार दोस्तों, gharelu khabar चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप लोग, यह बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों आज के इस वीडियो के माध्यम से हम बताएंगे कि खरमास कब से शुरू हो रहा है। जी हाँ दोस्तों, आज से खरमास शुरू हो गया है। ये खरमास आज से शुरू होकर मीन्स 14 मार्च से शुरू हो रहा है और कब तक रहेगा, कब इसकी समाप्ति होगी, खरमास के दौरान क्या कार्य हमें नहीं करना चाहिए, कौन से कार्य करने चाहिए, कौन से कार्य नहीं करने चाहिए, खरमास को अशुभ क्यों माना जाता है। जी हाँ दोस्तों, इसके बारे में हम संपूर्ण जानकारी देंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक करेंगे और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके शेयर करेंगे। सबसे पहले जान लेते हैं खरमास होता क्या है। धनु एवं मीन राशि में सूर्य देव के प्रवेश करने से खरमास लगता है। वर्ष 2020 में खरमास 14 मार्च दिन शनिवार को लग रहा है, जो कि एक महीने तक रहेगा। इस दौरान कोई भी मांगलिक कार्य नहीं किए जाएंगे। इस दौरान विवाह भी नहीं होता है। खरमास के समय आपको क्या करना है, सिर्फ भगवान सूर्य और श्री हरि विष्णु की आराधना करनी चाहिए। इस बार वर्ष 2020 में खरमास 14 मार्च को दोपहर दो बज के तेईस मिनट पर क्या होगा, सूर्यदेव मीन राशि में प्रवेश करेंगे। 14 मार्च 2020 से 13 अप्रैल तक खरमास रहेगा। 14 अप्रैल से विवाह, मुंडन, हवन, गृह प्रवेश जैसे मांगलिक कार्य प्रारंभ हो जाएंगे। खरमास में क्या ना करें। जब भी हम कोई मांगलिक कार्य करते हैं तो उसके फलित होने के लिए गुरु का प्रबल होना जरूरी होता है। धनु एवं मीन बृहस्पति ग्रह की राशियां हैं। खरमास के समय सूर्य इन दोनों राशियों में होते हैं, इसलिए शुभ कार्य नहीं होते। खरमास में गृह प्रवेश, गृह निर्माण, नए बिजनेस का प्रारंभ, शादी, सगाई, वधू प्रवेश आदि जैसे मांगलिक कार्य नहीं करने चाहिए। दोस्तों मान्यता है कि जो श्रद्धालु सच्चे मान से खरमास में भगवान विष्णु की पूजा अर्चना, खरमास या मलमास में भगवान विष्णु की पूजा अर्चना व उनका मंत्र जप करता है, उसे भगवान पुरुषोत्तम यानी विष्णु स्वयं आशीर्वाद देते हैं। उसके पापों का नाश होता है और सभी मनोकामनाएं पूरी होती है। कहा जाता है कि दान और पुण्य करने के लिए किसी खास मुहूर्त की ज़रूरत नहीं होती। जब समय और धन हो दान करते रहना चाहिए। लेकिन कुछ मुहूर्त ऐसे ज़रूर होते हैं जिनमें किया गया दान पुण्य कर्म जातक को कई गुना लाभ दे जाता है। मलमास या खरमास ऐसा ही महीना है जब आपको आपके लिए किए हुए दान का कई गुना फल मिलता है और भगवान आप पर आने वाली विपत्तियों को टाल देते हैं। हमेशा कहा जाता है कि अच्छी सेहत और समृद्धि के लिए हर रोज़ सूर्योदय से पहले ही बिस्तर छोड़ देना चाहिए।
लेकिन किन्हीं वजहों के कारण यदि आप ऐसा नहीं कर पाते हैं तो इस खरमास के पूरे महीने ज़रूर ऐसा करें। सुबह जल्दी उठकर नहाएं और घर के मंदिर में पूजा कर सूर्यदेव को जल अर्पित करें। दोस्तों, इस खरमास के एक महीने में आपको भजन, कीर्तन और सत्संग करना चाहिए। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार इस माह में पूजा पाठ का विशेष महत्व होता है। इस महीने में हमें अधिक से अधिक भजन करना चाहिए। भगवान का सुमिरन करते रहने से जीवन की सभी समस्याएं समाप्त हो जाती है। तो दोस्तों, इस एक महीने में 14 मार्च से 13 अप्रैल तक खरमास के दौरान आप सूर्य देव की पूजा करें, विशेष लाभ प्राप्त होगा। साथ ही मांगलिक कार्यों पर तो रोक लग जाती है इस एक महीने में, परंतु इस माह में भगवान विष्णु की पूजा का विशेष महत्व होता है। भगवान विष्णु की पूजा से सभी तरह की मनोकामनाएं पूरी हो जाती है। तो आशा ही नहीं, पूर्ण विश्वास है कि खरमास के दौरान आप इन बातों का ध्यान रखें। वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। थैंक्स।